यार अरब लोगों को आप पाकिस्तान, अफगानिस्तान जैसी गंट्री से लागे इंदुस्तान में कहां रखेंगे? दिल्ली, बॉम्बे, भोपाल, जगा कहां है? उनको नौकरियां क्या देंगे? मुझे एक बात बताएं, आप में से किस-किस के पास अच्छी नौकरी है? कोई, एक मिनिट, आप क्या एंप्लॉइमेंट देंगे, वो खाएंगे क्या, वो पहनेंगे क्या? एक तो हमारे पास वोट करने के लिए अलग कार्ड है, आधार कार्ड का क्या यूज है? डिमॉनिटाइजेशन क्यों हुई? I am sorry, बट अगर हम एक चाय बनाने वाले को दे देश को मिले और मजबूत हातों में देश है हमारा इसकानी. बिल्कुल भी नहीं, आपको लगता है सब? क्या आपको लगता है कि देश मजबूत हातों में? आप मुझे एक बाल बता है, आप रेपोर्टर है, फुलिस का काम क्या होता है? देश किस रखसा करना लोग को किस अच्छे टेरिरिस्ट है, जो सुभा लोग बैठ के चाहे पे यह सब्जेट के बार में पढ़ते हैं न, कि न्यूस पढ़ते है, पॉलिसी आई हम पूरी रात बैठ के उन पॉलिसी उसको बनाते हैं, हम स्टडी करते हैं, हम रीसर्च करते हैं और हम इंप्लेमेंट करते है और हम जो प्रटेस्ट कर रहे हैं, बिल्कुल गलत नहीं है, कोई मुझे बता दे कि यह गलत है, मैं तो आपको मूर समझूगी, इसमें गलत क्या है, आपको डेसेंट में और आपको, हम लोग, we are showing us, we are showing you descent. आपने पुलिस का अभी नाम लिया कि पुलिस के अकर रही है, जैसे जेनियो की गटना होई है, कहीना कहीं पुलिस पर एक बड़ा आरोप लग रहा कि पुलिस ने ठीक से काम नहीं किया, देखे मैं आपको एक बात बताती हूँ, my father is a policeman, I am a Kashmiri, ठीक है, मुझे पता है पुल मैं बिलकुल कंडेम करती हूँ उस हरकत को, पंदरा को आप जामया के अंदर आते हैं, I was a part of the protest, आप अंदर आते हैं, आप बच्छों को लाठी चार्ज करते हैं, आप कहते हैं कि हमारे पास permission थी, और फिर जब पास्तारी को आप युनिवरसिटी के अंदर जाते हैं, आप गुन्स को, आप गुंडों को रोग नहीं सकते हो, प्रॉपर्टी वांडरलाइज करने से, पिकस आपको commission चाहिए थी, आपको क्या लगता है, जो बच्चे राद राद बढ़ भैट के पढ़ रहे हैं, जो लाइफ जी रहे हैं, ठीक हम लोग college students हैं ना, हमने इतनी सारी forces एक बंदा कंट्रोल कर रहा है, जुटीशियरी को एक बंदा कंट्रोल कर रहा है, this is world war 3, ये वो वक्त है, जब दुनिया खतम होगी, जब ये देश खतम होगा, अब भी अगर लोग नहीं बोलेंगे, तो देश खतम होगा, आप हिंदू मुसल्मान को बाट रहे हो, this is the most sick thing one can do. 1370, NRC, CAV, सब कुछ बताया गया था, बट हम इंदुस्तानी, मैं खुद, मैंने किसी पार्टी का मैनिफेस्टो नहीं पड़ा है, हमने ये चीज पड़ी ही नहीं, हमें नहीं पता था, अब जब जाके मैंने पड़ा तो मुझे रियलाइज हुआ कि विमेन, सेफटी और ड आपको रात में अगर आपकी कोई बहन है, है आपकी बहन आप उसको रात में दो बचा निकलने दो के भाराक, आप तो जाल लगता है। पहले भी निकल ले दे सकते हैं, सरकार की बात छोड़ो, आप दे सकते हैं रात में दो बज़े अपनी मा को अगेले सड़क पर निकल ले दोगे, मैं तो नहीं निकल ले दूगे, तो अब बताए मुझे कि इस देश में रह रहे हैं, जिस देश में पुलिस घटना के आदे घ हिंदुस्तान को आजाद हुए 70 साल हो गए मैं आपको बात बता हूँ यहां पर कोई भी अगर मुझे पूछेगा मुझे किसी से आजादी चाहिए मुझे इस डर से आजादी चाहिए कि अभी अगर मेरे माबाप का मुझे कॉल है और मैं उनको बोलू में प्रोटेस्ट में ह उनकी जान खत्म होने को ना यह क्योंकि इस वक्त सबको पता है जो लोग भाहर निकल के बात कर रहे हैं भू लोग पिदे लिख tough इस इस शिख मेंडालिटी, आप आरे से स्कूल्स बना रहे हो, आप बच्चों को भेज रहे हो, वीडियो जाओ जाके मंदर मस्जित तोड़ो, क्या बच्चे है वो, जिस हमर में उनके हाथ में पेंसिल किताब अकड़ानी चाहिए, आप उनको मंदर मस्जित सिखा रहे हो, ये हिंदुस्तान का फ्यूचर है, ये, जो आप देख रहे हो, आप बहुत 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 हो गई हो गई है, मुझे मेरी डिगरी खत्र में लग रही है, मैं लोग कर रही हूँ, ठीक है, मुझे अपनी डिगरी यूजलेस लगती है, क्या फाइदा ऐसे सब्सक्राइब करने की नहीं, आप लोगों को लाने की बात कर रहे हूँ, रखोगे कहां, अपने लोग आपसे खुश नहीं है, आप मैंसे किस को पता है, बीजेपी का एवल्यूशन कैसे हुआ है, बीजेपी पार्टी बनी कैसे, कि सेवेंटीज के टाइम पे जब एमर्जेंसी आई थी, तब एवीवीपी ग्रूप बनाया था, अरुन जेटली सर ने, जब वो डीउ में लेल भी कर रहे थे, उन्होंने एक स्टूडेंट मुमेंट शुरू करा था, जिसके बाद एग्ज जब उनकी पार्टी थी, इंद्रा गांधी ने उनके उपर ना पुलिस वाले छोड़े, और मैं पुलिस वाले छोड़ना बोलूँगी, परिकद वो कुत्तों से कम नहीं है इस वक, ना उनके उपर पुलिस वाले छोड़ेगा या ना उनके उपर डंडे बरसाएगा, इन उन्होंने जै प्रबास नरायन को उठा गे एक पूरी गवर्मेंट गिरा दी, और आप हमें बता रहे हो कि आप क्या कर रहे हो, हमारे बास दिमाग है, हमारे बास एजूकेशन है, and that is our weapon, we use it, हम हेटरेड नहीं फैलाते हैं, हम पढ़ते हैं, we teach and we preach, this is what we do.